एक बार फिर से बिहार के नियोजी सिचको की नौकरी पर तलवार लटक गई है आकिर किस नियोजी सिचको की जाएगी नौकरी किनकी नौकरी बची रहेगी यह भी कहना मुश्किल है लेकिन एक बार फिर से नियोजी सिच्चकों की नोकरी पर तलवार लटकती दिख रही है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सुनिल बौबी और आप इस समय देख रहे हैं मगत संबाद डिज्टल नियूज जिहां एक बार फिर से बिहार के नियोजी सिच्चकों की नोकरी पर तलवार लटक गई है जाच को लेकर हमेशा ज्योजी सिच्चकों की नोकरी पर जाच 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 आखीर या जाच कब खत्म होगी यह अब सिच्च कहने लगे 2003 से अब तक जाच जाच होल्डर फाइल जमा करो जाच होगी निगरानी के बेवसाइट पर डालो आखिर या जाच कब खत्म होगी डर डर कर नोकरी की जा रही है किसकी जाच हो गई किसकी जाच बाकी है यह भी कनफर्मने आखिर 72 हजार पहले डेड़ लाक उसके बाद एक लाक बीस हजार फिन एक लाक फिन नब्बे हजार फिन पचासी हजार और अब मामला आ गई है 72 हजार पर तो आखिर डेड़ लाक से 72 हजार पर आने पर किनकी जाच सम पुष्ट हो गई है किलियर हो गई है इस बात की भी नाम सामने आने जाएगे खेर खबर जो है उस पर हम फोकस करते हैं कि 72 हजार नियोजी सिच्चकों के फोल्डर नहीं मिले है और बहुत सारे जिलो में सिच्चकों पर एफ हाई आर भी दर्ज की गई है बिहार में नियोजी सिच्चकों और लाइबरेरियन की बहाली में हुए फर्जिवाडा को लेकर जाच जो है पिछले करीब 9-10 सालों से चल रही है बात अगर पटना हाई कोट की कर ले तो पटना हाई कोट के आदेश के बाद निगरानी ब्यूरो को यह मामला 2015 में सौपी गई इतने लंबे समय से चल रही देखिए 2015 में सौपी गई फिर भी नो साल पूरा होगे दसमाचाल चल रहा है फिर भी निगरानी ब्यूरो से भी किलियर नहीं हो पाया है इतने लंबे समय तक चल रही जाच में अब तक 72,168 सिचको के फोल्डर निगरानी ब्यूरो को अब तक प्राप नहीं हुए है इस मामले की जाच को जल्द पूरी करने के लिए निगरानी ब्यूरो के अस्तर पर कवायत अब और काफी तेज हो गई है परन्तु अब तक इनकी संख्या में सिचको के फोल्डर सिच्छा भी भागिया नियोजा निकाईयों से प्राप्त नहीं होने की वज़ा से जाच के समस्या और बढ़ गई है अब तक हुई जाच में निगरानी फर्ची सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट के अधार पर बहाल सिचको के मामले में 1380 एफायार दर्जे की गई है जिसमें 2585 को अभ्यूक्त बनाया गया है इन अभ्यूक्तों में कई नियोजा निकाईयों के पददिकारी और करमचारी के अलावा मुखिया समेत अन अस्तर के जन परतिनी दी भी शामिन है सिच्छा विभाग के अस्तर पर सिचको के लापता फोल्डरों को निगरानी को मुहया कराने के लिए कई अस्तर पर जिला से लेकर अन अस्तर के पददिकारीों के साथ बैठक हो चुकी है नियोजित सिचकों के फोल्डर को ऑन्लाइन अप्लोड करने की बेवस्ता भी की गई बावजूद तमाम कवायदों के बाद भी अब भी 72,000 फोल्डर लापता है सबसे ज़्यादा प्रारंभी का स्कूल में 71,630 सिचकों के फोल्डर नहीं मिले है सभी जीलों में DPO के अस्तर से 3,52,927 सिचकों के मामले में 2,80,799 फोल्डर जाज के लिए निगरानी को शौपी गई थी जिसमें 8,38,582 सर्टिफिकेटों की जाज की गई इसमें 5,99,934 सर्टिफिकेट जो है सही पाए गए और 2,38,680 सर्टिफिकेट वेरिविकेशन के लिए लंबित पड़े हैं 2,185 सर्टिफिकेट फर्जी पाए गए हैं तो इस तरह से जाचे हो रही हम आपको बताते कि किनकिन पर किनकिन जिला में कितना एफाई आर हुआ है दर्ज की गई एफाई आर में सबसे ज्यादा मदुबनी में 103 एफाई आर दर्ज की गई है जिसमें 112 अभियुक्त बनाएं गए हैं इसके अलावा पुर्णिया में 85, नालंदा में 89, गया में 71, सिता मढ़ी और गोपालगंज में 60, जमुई में 69, जहानाबाद में 48, सारान एवं मुंगेर में 44, पटना में 40, वहीं अगर बात बेगु सराय की कर ले तो बेगु सराय में 46, बाका एवं अरवन में 47, दर्भं में 49, भोजपूर, भोजपूर में 36, और बकसर एवं मुझहपरपूर की अगर बात कर ले तो 35, समस्तिपूर में 38 तो रोहतास में 36 एफ़यार डर्ज की गई है, और एफ़यार की तयारी है, लेकिन इदर बिहार के नियोजी सिचकों का कहना की हमारी क्या गलती है? हमें सर्टिफिकेट परमान पत्र सैचनिक परमान पत्र है, जब भी आप फोल्डर हमसे मांगा गया, हमने जमा किया, निगरानी के साइट पर जमा किया, फिर भी हमारे साथ बार बार फोल्डर गाएबोने जाच करने की बाते क्यों? कि सिचकों की जिम्मारी केवल उनका सैचनिक पर सैचनिक परमान पत्र है, जो हम लेकर उपस्तित होते हैं, जब सिचक अपना परमान पत्र जमा कर दे रहें, तो फिर फोल्डर क्या है? सभी सिचकों का एक बार पुल्ड जो जमा नहीं करते हैं, उनको अलग करके उस पर बात होनी चाहिए, कर बात जो भी हो, लेकिन एक बार फिर से बिहार के नियोजी सिचकों की नौकरी पर सर्विस पर काम पर तलबार लटकने लगी है, अब इसमें देखना यह होगा, कि न आपते किया जाएगा, और दोस्यों पर करवाई होगी, इस यार दर्ज होगी, उनकी नोकरी जाएगी, फिलाल हमारे साथ बने रही है, देखते रहे हैं, मगत संबाद, डिश्टल प्लेट फॉस, धन्यवाद, जाहिन, जाए भारत, बंदे मातरम, जंता, नौजवान, बच्चे, जो पढ़ लिख रहे हैं, उनकी शुरिखा में इजाफा होगा, बिहार के, बिहार में, शुच्छा ग्राक के माधम से, बड़ा एक निर्णय जो लिया गया, लगभग तीन लाक से भी उपर, शुच्छकों की बहाली, यह एक क्रांती कारी देने हुआ, इसके लिए हम मानिय मुखमंत्री जी, पुर्व के मानिय मंत्री, प्रधान सचीब और मानिय मुखमंत्री जी, सब लोग को मैं धन्यवाद देता हूँ, और बिहार की जनता ही नहीं, देश की जनता, इसको